Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के लिए फ्यूचर टेंस के second kind future continuous tense के फर्स्ट स्ट्रक्चर Affirmative Sentence form में लेकर आया हूं। ये हमारा Part-54 5 चल रहा है। अगर आपने अभी तक मेरे पिछले वीडियोज पार्ट 1 से Part-54 तक के वीडियोज को नहीं देखा है तो आप पार्ट वाइज हर वीडियोज को देख लेंगे ताकि टेंस के बारे में आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा और आप धीरे-धीरे इंग्लिश बोलना सीख जाएंगे। तो चलिए समझते हैं कि Future Continuous Tense कहा किसको जाता है। The action is happened incompletely in the next time is called Future Continuous Tense. जब एक्शन, जब कोई काम होगा इनकम्प्लीट होगा, अधूरा होगा, कब होगा? आने वाले समय में होगा, तो आप हम लोग उसको समझेंगे, आप समझेंगे कि ये Future Continuous Tense है, टेंस का सेंटेंसेस है। ओके, आ, कैसे आप पहचानेंगे कि हिंदी सेंटेंस है और ये, ये Future Continuous Tense का सेंटेंसेस है? तो यदि किसी हिंदी सेंटेंस के वर्ब के अंत में ता रहूंगा, ते रहेंगे, ती रहेगी आदि लगा रहेगा तो आप समझ जाएंगे ये Future Continuous Tense का सेंटेंसेस है। ओके, मैं आपके लिए 8 सेंटेंसेस लेके आया हूं। जब सारे सेंटेंसेस को आप गौर से देखेंगे तो कहीं ना कहीं आपको सेंटेंस के वर्ब के अंत में ता रहूंगा मिल जाएगा। देखिए, अब मैं तुम्हारे बारे में सोचता रहूंगा तो सोचता रहूंगा, ता रहूंगा है। आ, लोग तुम्हें बदनाम करने की कोशिश करते रहेंगे तो ते रहेंगे यहाँ है। आ, तुम, आ, वह तुमसे हर दिन मिलने की कोशिश करती रहेगी तो ती रहेगी। तो आप समझ चुके होंगे कि Future Continuous Tense के हिंदी सेंटेंसेस को कैसे पहचानेंगे। ओके, और हम लोग बात कर रहे हैं कि जब, अ, कर रहे थे कि जब एक्शन होगा, अ, कैसे एक्शन होगा, काम होगा, अधूरा होगा और कब होगा, आने वाले समय में होगा, तो उसको उसको कहेंगे Future Continuous Tense कहेंगे। तो देखिए, मैं तुम्हारे बारे में सोचता रहूंगा, तो यहाँ एक्शन वर्ड कौन है, सोचता रहूंगा यानी सोचना है, तो सोचने का काम अभी पूरा नहीं हुआ है, इनकम्प्लीट है। मैं तुम्हारे बारे में सोचते रहूं, अ, सोचता रहूंगा, लोग तुम्हें बदनाम करने की कोशिश करते रहेंगे, बदनाम करने की कोशिश करते रहेंगे मीन्स जो है action has not been done, has not been completed, action पूरा नहीं हुआ है, तो आप समझ जाएंगे ये Future Continuous Tense का सेंटेंसेस है। ओके, तो अब, अब हम लोग समझते हैं कि इसको ऐसे सेंटेंसेस को, आ, सम, आ, ऐसे सेंटेंसेस को कैसे इंग्लिश में बनाया जाएगा। ओके, कैसे बनाया जाता है? तो ऐसे सेंटेंसेस को बनाया जाता है, सब्जेक्ट प्लस शेल बी या will be plus V four plus object plus other word. Okay, ये एक स्ट्रक्चर है, एक फॉर्मूला है। आप इसी सेंटेंस, इसी स्ट्रक्चर में आप इंग्लिश सेंटेंस, इंग्लिश, सेंटेंसेस बनाएंगे। या अब मैं आपको जो है कुछ सेंटेंसेस बताऊंगा, चार पांच सेंटेंसेस बताऊंगा, उसमें से जो है आप समझ जाएंगे, अच्छा से समझ जाएंगे तो हजारों सेंटेंसेस बना सकते हैं। You can make thousands of sentences if if you have, if you understand everything, okay, easily. अगर आप अच्छा से समझेंगे, okay, if you will understand it easily, then you can make thousands of sentence, okay, in this structure. तो हम लोग समझते हैं इसको कैसे बनाएंगे।
तो सबसे पहले फाइंड आउट करना होगा सब्जेक्ट कौन है। तो सब्जेक्ट इसमें कौन है? मैं तुम्हारे बारे में सोचता रहूंगा। सब्जेक्ट कहा जाता है काम करने वाले को, तो इसमें काम करने वाला कौन है, यानी सोचने का काम कौन करेगा, तो मैं करूंगा। तो मैं जो है आई होता है, मैं को इंग्लिश में आई कहा जाता है। आई, उसके बाद सेल बी और will be, इन इन दोनों में से एक लगाना है। तो आप जानते हैं कि अगर सब्जेक्ट, ओके, सब्जेक्ट अगर फर्स्ट पर्सन, फर्स्ट पर्सन बोले तो आई और वी, आई और वी होगा, ओके, तो इसके साथ आप सेल बी का यूज करेंगे। किसका? सेल बी का यूज करेंगे। अगर सब्जेक्ट आपका सेकंड पर्सन होगा और या थर्ड पर्सन होगा, सेकंड पर्सन या थर्ड पर्सन अगर आपका सब्जेक्ट होगा, सेकंड पर्सन या थर्ड पर्सन, ओके, जैसे जैसे second person you, he, she, it, they या या कुछ भी, इसके अलावा, इनके अलावा यानी आई और वी के अलावा कोई भी सब्जेक्ट आपका क्यों ना हो, उसके साथ आप will be का यूज करेंगे। ओके, तो इसको आप नोट डाउन कर लेंगे, याद कर लेंगे, स्क्रीनशॉट ले लेंगे। ओके, चलिए, तो आई यहाँ हमारा फर्स्ट पर्सन है और फर्स्ट पर्सन के साथ क्या लगता है, सेल बी का यूज किया जाता है, आप जानते हैं, अभी अभी सीख चुके हैं। ओके, तो आई आई सेल बी, उसके बाद जो है वर्ब। आप जानते हैं कि वर्ब के पांच रूप होते हैं, five forms of verb. Okay, तो बिफोर जो होता है, बिफोर में होता क्या है, वी वन में I N G add किया जाता है। ओके, याद रखेंगे I N G add किया जाता है। तो यहाँ इसमें वर्ब कौन है इस सेंटेंस में, वर्ब कहा जाता है काम करने वाला, जो काम करता है। तो काम करने वाला मैं जो है, ये क्या काम करता है, आ, सोचने का काम करेगा। ओके, तो यहाँ पे सोचना को इंग्लिश में थिंक के कहा जाता है। थिंक के जो है we one है और इसमें I N G add कर देंगे तब ना हमारा बी फोर होगा। तो I shall be thinking और तुम्हारे बारे में ऑब्जेक्ट लगाएंगे, उसके बाद ऑब्जेक्ट जो है, ऑब्जेक्ट तुम्हारे बारे में, तो about you, okay, about you. मैं आपके वीडियोस देखता रहूंगा, I shall be watching your videos, मैं आपसे मिलता रहूंगा, I will be meeting you, इस तरह इंग्लिश में बनाएंगे। मैं आपका इंतजार करता रहूंगा, I shall be waiting for you, मैं आपका लंबे समय तक इंतजार करता रहूंगा, I shall be waiting you for you for for a long time, इस तरह का इंग्लिश बनाएंगे। नेक्स्ट देखिए, लोग तुम्हें बदनाम करने की कोशिश करते रहेंगे, तो ऐसे सेंटेंसेस को आप कैसे बनाएंगे, इसको बना रहे हैं हम लोग सेकंड वन को। तो इसमें आपको फाइंड आउट करना होगा सब्जेक्ट। सब्जेक्ट कहा जाता है काम करने वालों वाले को। ओके, तो यहाँ बदनाम करने की कोशिश करते रहेंगे, तो बदनाम करने की कोशिश कौन करेंगे, तो लोग करेंगे। लोग को इंग्लिश में क्या कहा जाता है, the people कहा जाता है। तो पीपल जो है ये सब्जेक्ट हो गया, और आप जानते हैं कि the people अगर होगा तो इसके साथ सेल बी और will be में कौन सा लगेगा, तो will be का यूज करेंगे, क्योंकि आई और वी के साथ ही सेल बी का यूज किया जाता है। तो the peoples will be हो जाएगा, the people will be, उसके बाद जो है वर्ब देखेंगे। तो इसमें एक्शन वर्ड जो है वर्ब दो है, एक एक कोशिश करना और दूसरा बदनाम करना, याद रखेंगे। तो कोशिश जिसके वर्ब के, जिस हिंदी सेंटेंस के वर्ब के अंत में, यानी जो अंत में रहेगा उसी को हम लोग लगाएंगे, पहला मेन वर्ब का है, जो है कहा जाता है। तो इसको हम लोग लगाएंगे कोशिश करना। यहाँ दो वर्ब है तो कोशिश करना को पहले लगाएंगे। तो कोशिश करना को इंग्लिश में ट्राई कहा जाता है, ये वी वन है, I N G add कर देंगे ट्राइंग। उसके बाद जो है बदनाम करना, दोनों वर्ब का यूज़ कर देंगे पहले। बदनाम करना को इंग्लिश में डिनाउंस कहा जाता है या डिफेम भी कह सकते हैं। और इन दोनों वर्ब के बीच में, यानी इसको भी, वी फोर में यूज़ करेंगे और इसको वी वन में यूज़ करेंगे, याद रखेंगे। बाद वाले जो है, बाद वाले वर्ब को वी वन में यूज़ किया जाता है और दोनों वर्ब के बीच में टू का प्रयोग करेंगे। किसका? टू का। तो क्या हो जाएगा, the people will be trying to denounce, और तुम्हें, तुम्हें यहाँ बच जाता है, तुम्हें, तुम्हें ऑब्जेक्ट है और, और तुम्हें को इंग्लिश में यू कहा जाता है। तो इजी वे में बन गया। नेक्स्ट इसको देखिए कैसे बनेगा। वह तुमसे हर दिन मिलने की कोशिश करते रहेगी। तो इसमें सब्जेक्ट कौन है, आ, को मिलने की कोशिश कौन करेगी, तो वह है। तो वह को इंग्लिश में क्या कहा जाता है, सी कहा जाता है। सी के साथ क्या लगेगा, सी के साथ लगेगा, सी के साथ will be, आई और वी के साथ ही सेल बी का यूज किया जाता है, तो इसके साथ विल भी लगेगा। तो सी will be, उसके बाद कोशिश करती रहेगी। तो कोशिश करना और मिलना, इसमें भी दो वर्ब है। तो कोशिश करना को इंग्लिश में क्या कहा जाता है, ट्राई कहा जाता है, we one है, तो इसमें I N G trying. उसके बाद मिलना को इंग्लिश में कहा जाता है meet, M double E T meet, और इसमें we one का यूज़ करेंगे और इसमें we four का यूज़ करेंगे और दोनों वर्ब के बीच में टू का यूज़ कर देंगे। तो she will be trying to meet, और तुमसे, ओके, तुमसे को इंग्लिश में यू कहा जाता है, meet you, okay, meet you, she will be trying to meet you. और हर दिन, हर दिन को इंग्लिश में कहा जाता है एवरी डे। क्या कहा जाता है, एवरी डे। उसके बाद फुल स्टॉप लगा देंगे। ओके, तो बहुत इजी है, इसको स्क्रीनशॉट ले लेंगे। आ, जो कुछ भी मैं बता रहा हूँ इसको स्क्रीनशॉट लेते जाएंगे। नेक्स्ट देखिए, आप लोग मेरे हर वीडियोस को समय पर देखते रहेंगे, तो इसको कैसे बनाएंगे। देखिए आप लोग, इसमें सब्जेक्ट कौन है, आप लोग। आप लोग को इंग्लिश में यू कहा जाता है, इसके साथ विल भी यूज कर, आ, करेंगे आप, will be, okay, you will be. उसके बाद देखना का वर्ब है, देखना है तो देखना को इंग्लिश में वॉच कहा जाता है। जब आप गौर से देखेंगे किसी चीज़ को तो उसमें वॉच का यूज किया जाता है, तो वॉचिंग भी फोर का यूज़ कर दिए, you will be watching. और उसके बाद भर जो है ऑब्जेक्ट कौन है, मेरे हर वीडियोज़ को, my all videos, my all videos, उसके बाद फुल स्टॉप। अब देखिए, मैं हर पल आप लोगों को अंग्रेजी सिखाते रहूँगा, तो इसको कैसे बनाएंगे। तो इसमें कौन है, सब्जेक्ट कौन है, आई। आई के साथ क्या लगता है, सेल भी लगता है, I shall be. उसके बाद जो है सिखाना को वर्ब कहा जाता है, सिखाना को इंग्लिश में, इंग्लिश में लर्न का, टीच कहा जाता है, लर्न में से सीखना होता है, ओके। तो टीच, टीचिंग हो जाएगा, I shall be teaching. उसके बाद किसको, तो यू को, आप लोगों को, आप लोगों को इंग्लिश में क्या कहता है, you. I shall be teaching you. उसके बाद क्या, इंग्लिश, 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 और हर पल, एवरी मोमेंट, एवरी मोमेंट। हर पल को इंग्लिश में क्या कहता है? एवरी मोमेंट। तो I shall be teaching you English every moment. मैं तुम, मैं तुम्हें हर पल याद करता रहूंगा। कैसे बोले, बोलेंगे? I shall be remembering you every time, okay, या एवरी मोमेंट। मैं तुम्हें हर पल प्यार करता रहूंगा। I shall be loving you every time या एवरी मोमेंट, हर लम्हा, इस तरह का इंग्लिश में बना, बनाएंगे इस तरह से। नेक्स्ट देखिए, मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी की आखिरी सांस तक प्यार करता रहूँगा। तो आप इसको कैसे बनाएंगे? इसको जो है आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे, ओके, स्क्रीनशॉट ले लेंगे, नोट डाउन करते जाएंगे आप। तो इसमें थोड़ा लॉन्ग सेंटेंसेस लग रहा है, लेकिन आपको घबराने की जरूरत नहीं है, बहुत इजी है। हम लोग जो है पहले इसमें फाइंड आउट करेंगे सब्जेक्ट कौन है, इसको बना रहे हैं। सब्जेक्ट कौन है, तो सब्जेक्ट जो है हमारा मैं है, ओके, मैं, मैं के साथ आप क्या लगाएंगे? आई के साथ सेल भी लगाएंगे, I shall भी, उसके बाद जो है वर्ब देखेंगे। तो वर्ब है प्यार करना, तो प्यार करना को इंग्लिश में लव कहा जाता है, I N G लगाएंगे तो ये हट जाएगा, ओके, लविंग हो जाएगा। I shall be loving, okay, और किसको? तुम्हें, तुम्हें को इंग्लिश में यू कहा जाता है। I shall be loving you, okay, मैं तुम्हें प्यार करता रहूँगा, ओके, टिल द, और आखिरी सांस तक को इंग्लिश में क्या कहेंगे? Till the last breath of my life, till the last breath of my life. मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी की आखिरी सांस तक प्यार करता रहूँगा। I shall be loving you till the last breath of my life. इस तरह से इंग्लिश में बनाते हैं, ओके। अगर आप, मैं जो कुछ भी जो है सिखा चुका हूँ, समझा चुका हूँ, whatever I have taught you, मैं जो आपको सिखा चुका हूँ, पढ़ा चुका हूँ, अगर आप सीख चुके हैं, if you have understood, तो आप इजीली सेंटेंसेस को, इन सेंटेंसेस को बनाएंगे। जानू मुझे हर पल याद करती रहेगी, जयान राज मुझसे प्यार करता रहेगा। इसको बना के कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करेंगे, ओके। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, दोस्तों को शेयर कीजिएगा, अच्छा लगा तो कमेंट जरूर कीजिएगा, ओके। अगर आप जेपीएससी, बीपीएससी, यूपीएससी या सीजीएल, एसआई, रेलवे या, या सीटेट, सीटेट या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन का तैयारी करते हैं तो आपके लिए भी मैं वीडियो बनाता हूं, उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहां से आप देख सकते हैं। अगर आप, अगर आप बिहार बोर्ड के स्टूडेंट हैं, क्लास ट्वेल्व में पढ़ते हैं, आई I S C, I com में पढ़ते हैं, तो आपके लिए इंग्लिश का वीडियो बनाता हूँ, हर चैप्टर का दो वीडियो बनाता हूँ, ओके, एक सब्जेक्टिव एक ऑब्जेक्टिव, ओके, उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। अगर आप क्लास टेन के स्टूडेंट हैं, सीबीएसई बोर्ड में पढ़ते हैं या एनसीईआरटी के में पढ़ते हैं, तो उसका भी इंग्लिश का जो है वीडियो बनाता हूँ, उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। Keep watching my videos, okay, keep on speaking every time with your friends in English so that you may understand easily, you may learn English easily. आप आसानी से इंग्लिश सीख जाएंगे। इसमें जो है इस स्ट्रक्चर में आप दो तीन सेंटेंसेस बना, नहीं बनाएंगे, आप हजारों सेंटेंसेस बनाएंगे, okay. You can make thousands of sentences in this structure if you if you have understood easily, okay. Thank you, have a nice day, keep watching my videos.